हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Rohit Goswami law classes में। और आज मैं आपको कराने वाला हूँ LLB सेकंड ईयर, सेम है हमारा फोर्थ, एक्ट है हमारा आर्बिट्रेशन लॉ और कोड है 4007 और क्वेश्चन नंबर भी है हमारा सेवन। अब से पहले आपने जो प्लेलिस्ट है उसमें क्वेश्चन देखे होंगे, वहाँ पे आपने क्वेश्चन नंबर फाइव देखा होगा। फाइव में बोला गया था ये जो वैकल्पिक निश्चय यानी जो निर्णय प्रणाली, इसके बारे में क्वेश्चन था, ठीक है। उसके बाद फिर हमने देखा था क्वेश्चन नंबर सिक्स देखा था, उसमें क्या बोला गया था, ये जो वैकल्पिक निश्चय प्रणाली है ये किसके द्वारा कार्य करती है, मतलब इसमें ऐसी कौन सी चीज है जो इसे शक्ति देती है। तो उसके आधार पर हमने पढ़ा था लोक अदालत, ठीक है, ये पढ़ा था। अब हम क्वेश्चन नंबर सात देख रहे हैं, भाई ये लोक अदालत कहाँ पर कार्य कर रही थी, भारत में, ठीक है। ये निश्चय प्रणाली कहाँ काम कर रही थी, भारत में। लेकिन बात करते हैं अगर कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं या कभी कोई ऐसा मुद्दा आ जाए जो भारत से बाहर का है तो उसको कहते हैं अंतरराष्ट्रीय विवाद। अंतरराष्ट्रीय विवाद, ठीक है। दूसरी बात, अंतरराष्ट्रीय विवादों को सॉल्व करने के लिए, सुलझाने के लिए अंतरराष्ट्रीय केंद्र की स्थापना की गई, अंतरराष्ट्रीय केंद्र की स्थापना की गई। और इसका जो कार्य है वो लोग, जैसे हमारे यहाँ पे भारत में लोक अदालत कार्य करती है, उसी के तरह ये भी जो है उन विवादों को जो बहुत समय से लटके पड़े हैं, जिनमें कोई निर्णय नहीं हो, हुआ है, उनमें समझौता और सुलह कराती है, समझौता सुलह कराती है। और ये भी जो है मान्यता, मान्यता प्राप्त होते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा अभी तक जो मैंने कहा है। क्वेश्चन नंबर पाँच में वैकल्पिक निश्चय प्रणाली देखी थी, इसके कार्य क्या है ना। फिर लोक अदालत पढ़ा, अब हम देख रहे हैं अंतरराष्ट्रीय लेवल पर समझौता, यानी अंतरराष्ट्रीय लेवल की लोक अदालत, मोटे शब्दों में समझाने के लिए। इससे पहले हमने ये देखा था कि ये जो मध्यस्थ होते हैं, जो न्यायाधीश होते हैं, उनकी नियुक्ति कैसे की जाती है, इनके ऊपर वाद कैसे चलाया जा सकता है, इनको निरस्त कैसे किया जा सकता है, मध्यस्थ सुलह विधि होती क्या है, इस प्रकार के सारे क्वेश्चन थे। तो मैंने इन क्वेश्चनों को आपको क्रम बाई क्रम कराया है, ठीक है। आज का जो क्वेश्चन है बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज्यादा से दस नंबर में पूछा जाता है और कभी-कभी यह बीस नंबर में एंट्री मार देता है। इसके पॉइंटों को शॉर्ट करके पाँच नंबर में आपसे बूझ लिया जाता है, ठीक है। ज्यादा बात ना करते हुए अब अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और फिर देखेंगे अपने आंसर को। क्वेश्चन सात, वैकल्पिक विवाद निश्चय यानी निर्णय अंतरराष्ट्रीय केंद्र की अवधारणा से आप क्या समझते हैं, इसकी स्थापना के क्या उद्देश्य हैं, वर्णन कीजिए। वैकल्पिक विवाद निश्चय यानी निर्णय प्र, निर्णय प्रणाली अंतरराष्ट्रीय केंद्र की अवधारणा एवं अर्थ। यहाँ पे हम अपनी तरफ से और जोड़ सकते हैं निर्णय प्रणाली। भाई निश्चय का मतलब निर्णय होता है, ठीक है। वैकल्पिक विवाद निश्चय अंतरराष्ट्रीय केंद्र भारत में स्थापित एक ऐसी अद्वितीय केंद्र है जो न केवल भारतीय पक्षों बल्कि संसार के सभी पक्षों के लिए, देखो ये जो अंतरराष्ट्रीय केंद्र भारत में स्थापित एक ऐसी अद्वितीय केंद्र है जो ना केवल भारत, मतलब भारत में ही नहीं, भारत के लोगों को ही नहीं, बल्कि संसार के सभी पक्षों के लिए वैकल्पिक विवाद निश्चय के क्षेत्र में शिक्षा एवं अनुसंधान और वैकल्पिक यानी जो वैकल्पिक विवाद निश्चय का उद्देश्य है प्राय उन सभी विवादों को शामिल करना है। पहली बात इसका क्या है कि ये अंतरराष्ट्रीय जो केंद्र है इसका उद्देश्य सिर्फ ये नहीं है कि अगर ये भारत में है तो सिर्फ भारतीय विवादों को ही सॉल्व करे, भारतीय विवाद ही देखे, नहीं, ये क्या करेगी, संसार के सभी वाद, संसार के सभी पक्षों को सुनेगी, पक्षों को सुनेगी। तीसरा पॉइंट, ये उन पक्षों को भी सुनेगी जो किसी कारण से, किसी कारण से न्यायालय में पेंडिंग पड़े हैं या रुके पड़े हैं, ऐसे विवादों को जिनमें अभी तक कोई निर्णय नहीं हुआ है और दोनों पक्षकार सहमत हैं या किसी एक पक्षकार की सहमति से यहाँ पर वो वाद आते हैं तो उनका भी ये निर्णय करेगी, यानी उनको भी सॉल्व करेगी। आगे चलते हैं।
एक हमारा स्टूडेंट है, नाम नहीं लेना चाहता, वो हमें थोड़ा सा ज्ञान दे रहे थे उच्चतम उच्चतम न्यायालय। कमेंट करी है उन्होंने कि उच्चतम न्यायालय का मतलब होता है सर हाई कोर्ट, और आप जो पढ़ा रहे हो सर गलत पढ़ा रहे हो। तो भाई कमेंट करके आप उन्हें थोड़ा ना जवाब दे दीजिएगा, ठीक है। मैं कुछ नहीं कहना चाहता, अगर मैं कुछ कहूँगा तो ज्यादा बवाल हो जाएगा। तो कमेंट में ना आप ही इन सब बच्चों को देख लिया करो। आगे, जिनके अंतर्गत वाणिज्यिक, दीवानी, श्रमिक और पारिवारिक मामले आते हैं, जैसा कि हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स में पढ़ा था। ये वाणिज्यिक, दीवानी, श्रमिक यानी श्रम से संबंधित मामले और पारिवारिक यानी फैमिली कोर्ट के जितने भी मैटर होते हैं उनको ये सॉल्व करेगी। ऐसे मामलों में पक्षकार समझौता करने और वैकल्पिक विवाद निश्चय प्रक्रिया द्वारा विवादों का हल करने के हकदार हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गई होगी। दोबारा समझ लो, ऐसे मामलों में पक्षकार समझौता करने यानी जो दो पक्ष होते हैं समझौता करने के लिए और निश्चय प्रक्रिया द्वारा विवादों को हल कराने के हकदार हैं। या तो ये यहाँ पे भाई कोई भी पक्ष है, ए पक्ष और बी पक्ष, या तो समझौता कराएगा कि भाई हमारा समझौता करा दो, ना इसकी हानि हो ना इसकी हानि हो, या इनमें से कोई एक पक्ष याचिका द्वारा कोर्ट में जाएगा कि हमारा विवाद पेंडिंग पड़ा है तो आप प्लीज उसे सॉल्व कर दो, वो किसी एक के पक्ष में जाएगा। ठीक है, वैकल्पिक विवाद निश्चय अंतरराष्ट्रीय केंद्र की दिल्ली में स्थापना से कुछ लोगों का यह विचार है कि यह हाल की अवधारणा है। ठीक है, देखो ये जो है अंतरराष्ट्रीय जो केंद्र है, लोग क्या सोचते हैं कि ये तो अभी अभी बना है, इसकी जो स्थापना हुई है वो ये सोचते हैं कि अभी जल्दी में हुई है। 6 अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे को अंतरराष्ट्रीय केंद्र की स्थापना हुई है और लोग समझते हैं कि ये अभी अभी की स्थापना है, इससे कुछ नहीं है। भारत में औपचारिक वैधानिक प्रणाली से बाहर विवादों को हल करने की प्रणाली को उत्साहित करने की प्रथा प्राचीन काल से विद्यमान है। मतलब इनका कहना है कि ये चलो हमने मान लिया उन्नीस सौ पचानवे में इसका निर्माण हुआ है, ठीक है। इसी प्रकार से जो हमारी वैकल्पिक वैकल्पिक निश्चय प्रणाली के अंतर्गत जो लोक अदालत की स्थापना है, वो 9 नवंबर उन्नीस सौ पिचानवे की है, ठीक है, और केंद्र की 6 अक्टूबर 1995 की है। तो ये सोचते हैं कि ये लगभग ये तो भाई उन्नीस सौ पिचानवे से ये व्यवस्था ये लोक अदालत वाली, समझौते वाली, लेकिन ऐसी व्यवस्थाएँ तो हमारे भारत में प्राचीन काल से चली आ रही हैं। समझौते वाली वो कैसे? भारत में औपचारिक वैधानिक प्रणाली से बाहर विवादों को हल करने की प्रणाली, मतलब ये जो प्रणाली है औपचारिक वैधानिक प्रणाली, मतलब अगर आप न्यायालय के द्वारा, यानी पहले क्या चलते थे, राजा महाराजा, राजा महाराजा द्वारा न्याय होते थे, यही इनके न्यायाधीश होते थे उस समय के, ठीक है। कुछ लोग इनके पास ना जाकर गाँव के ही मुखिया से, पंचायत से अपना निर्णय कराते थे। उसी प्रकार से ये लोक अदालत हैं, न्यायाधीश के पास ना जाकर, कोर्ट के पास ना जाकर, ये एक पंचरूपी, पंचरूपी लोक अदालत के पास जाते हैं, ठीक है, पंचरूपी लोक अदालत के पास जाते हैं। तो ये व्यवस्था तो हमारे प्राचीन काल से चली आ रही है, ठीक है, इनका कहने का मतलब ये है। पुराने जमाने में विवादों को बुजुर्गों के हस्तक्षेप या विद्वान व्यक्तियों की समिति या अन्य ऐसे ही व्यक्तियों के समूह द्वारा तय किया जाता था। बुजुर्गों के हस्तक्षेप यानी कि कहीं कोई विवाद उत्पन्न होता था या कोई लड़ाई झगड़ा होता था, उसके समझौते के लिए जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं इंटरफेयर करते थे, हस्तक्षेप करते थे, भाई इस मैटर को यहीं पे सॉल्व करो, ठीक है। विद्वान व्यक्तियों की समिति होती थी, हस्तक्षेप करते थे बुजुर्ग, भाई इस चीज को यहीं सॉल्व कर लो, ठीक है, कहीं ऊपर जाने की जरूरत नहीं है। फिर वहाँ पर जो वरिष्ठ विद्वान होते थे, शिक्षित व्यक्ति होते थे या जिनके पास अनुभव ज्यादा था, उम्र के हिसाब से वो समिति बनाते थे। ऐसे ही व्यक्तियों के द्वारा इन विवादों का तय किया जाता था निर्णय, ठीक है। आगे चलते हैं। भारत में लेकिन इसकी जो हमारे जो पंचों की जो व्यवस्था है वो कब से बिगड़ी? भाई हमारे यहाँ पर तो पंचों और पंचायत के द्वारा ही ये सब और बुजुर्गों के द्वारा ही हमारे यहाँ पे निर्णय होते थे, लेकिन ये व्यवस्था बिगड़ी क्यों? भारत में ब्रिटिश न्याय व्यवस्था के आगमन से, जब हमारे देश में अंग्रेजों का आगमन हुआ तब से ही न्याय पंचायतों द्वारा विवादों का निपटारा किया जाता था।
दोबारा समझो, भारत में ब्रिटिश न्याय व्यवस्था के आगमन से पहले ही न्याय पंचायतों द्वारा विवादों का निपटारा किया जाता था। मतलब जब से अंग्रेज हमारे देश में आए, उससे पहले जो न्याय व्यवस्था थी हमारे बुजुर्गों की थी, हमारे पंचायत के आधार पर होती थी। लेकिन ये अंग्रेज हमारे देश में आए और इन्होंने बुजुर्गों की पंचायत को खराब करा दिया। ग्रामीण क्षेत्रों में आज भी विवादों को बुजुर्गों द्वारा पंचायत मंचों की विश्वसनीयता इत्यादि द्वारा फैसला होता है। लेकिन भारत के कुछ क्षेत्र और कुछ गांव ऐसे हैं, लगभग लगभग सभी, अगर गांव भारत में लगभग 100% गांव हैं तो 100% के अंदर कुछ कार 100 के 100% ग्रामीण क्षेत्रों में कुछ केस ऐसे होते हैं, सभी गांव में कुछ केस ऐसे होते हैं जो पंचायती तौर पर ही सॉल्व हो जाते हैं। आप सब लगभग लगभग सभी ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते होंगे, लगभग 70-80% व्यक्ति। मैं भी एक ग्राम ग्रामीण क्षेत्र से ही बिलोंग करता हूँ, ग्राम का ही निवासी हूँ। हमारे गांव में आए दिन कोई ना कोई फैसले पंचायत के आधार पर होते रहते हैं और ये गांव की शोभा होती है, गांव का सम्मान होता है जो पंचायत के द्वारा फैसले होते हैं। ठीक है, अगर 100 गांव हैं तो 100 के 100 गांव में कोई ना कोई फैसले पंचायत द्वारा हुए होंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। लेकिन भारत में ब्रिटिश राज्य के आने से पंचायती न्याय समाप्त हो गया और भारत में ब्रिटिश वैधानिक प्रणाली का श्री गणेश हुआ। फिर यहाँ पे क्या हुआ कि अंग्रेजी विधि यानी अंग्रेजी कानून आ गया और इन पंचायतों का महत्व थोड़ा कम हो गया। लेकिन वर्तमान समय में भी, हालांकि हमारे देश में इंग्लिश विधि लागू है, ब्रिटिश विधि लागू है, लेकिन वर्तमान समय में भी आज भी ग्रामों में पंचायतों द्वारा फैसले होते हैं। ठीक है, हालांकि इन पंचायतों द्वारा हुए फैसलों का कानूनी रूप में कोई मान्यता नहीं है, लेकिन आज भी समाज को देखते हुए, प्रथा को देखते हुए, संस्कृति को देखते हुए आज भी हमारे देश में पंचायतों द्वारा फैसले होते हैं। और लग कानून तो कहता है कि हम इसे मान्यता नहीं देते, लेकिन उसको वो कहीं ना कहीं स्वीकार करते हैं। ठीक है, आपके सामने भी कुछ ऐसा विवाद आया होगा कि जब आप पुलिस के पास जाते हो तो पुलिस गांव के मुखिया से, प्रधान से ये कहती है कि सर इस मैटर को आप अपने स्तर से सॉल्व कर लो। पुलिस भी प्रधान से या मुखिया से खुद बोलती है कि आप इस मैटर को अपने गांव के स्तर पर इसे सॉल्व कर लो, आगे ले जाने की आप कोशिश ना करो। ठीक है, तो पुलिस भी हिंट देती है और गांव के जो मुखिया होते हैं, प्रधान होते हैं, वो इस मैटर को गाँव के स्तर पर सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अगर उनके हित का या उनके बस की केस होता है तो, अगर कोई ज्यादा ही क्रिटिकल केस है, क्राइम वाला है, तो वो आगे जा सकता है, ठीक है। यहाँ तक कि मर्डर जैसे, हत्या जैसे, बलात्कार जैसे केसों में भी गाँव में ही पंचायतों द्वारा निपटारा हो जाता है। लेकिन कुछ, लेकिन ये कानून में मान्यता प्राप्त नहीं है, लेकिन आज भी इस प्रकार की पंचायतों गाँव में होती हैं और पुलिस खुद कहती है कि इस मैटर को आप अपने गाँव में ही सुलझा लो तो बेटर है, ठीक है। नहीं तो पुलिस अपनी कार्रवाई कानून के अनुसार करेगी करेगी, क्योंकि वो पुलिस भी कौन है, भारतीय नागरिक हैं, संस्कृति, समाज और प्रथा के आधार पर वो भी चाहते हैं कि इनका निपटारा यहीं हो जाए। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद यह महसूस किया गया कि ब्रिटिश न्याय प्रणाली में समय व पैसे के खर्च के बाद भी जल्दी न्याय नहीं मिलता। एक तो समय ज्यादा खर्च होता है, पैसा ज्यादा खर्च होता है और फिर भी सही न्याय नहीं मिलता है। न्याय जल्दी वे कम समय में पैसे से प्राप्त हो, इसलिए वैकल्पिक निश्चय प्रणाली की स्थापना की गई कि कम समय में और कम पैसे में और जल्दी हमें सही न्याय मिले, इसलिए निश्चय प्रणाली की स्थापना की गई। भारत सरकार ने नई दिल्ली में 6 अक्टूबर उन्नीस को वैकल्पिक विवाद निश्चय अंतरराष्ट्रीय केंद्र की स्थापना की है। देखो, 6 अक्टूबर उन्नीस को वैकल्पिक विवाद निश्चय अंतरराष्ट्रीय केंद्र की स्थापना 6 अक्टूबर उन्नीस को और लोक अदालत की स्थापना 9 नवंबर उन्नीस को की है। तथा विवाचन, विवाचन का मतलब, मतलब होता है मध्यस्थम, मध्यस्थ यानी जो पंच होते हैं, जो न्यायाधीश होते हैं, ठीक है। विवाचन और सुलह अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे पारित किया गया। इसका उद्घाटन पूर्व प्रधानमंत्री श्री पीवी नरसिम्हा राव के द्वारा किया गया था, ठीक है। हमारे देश में विवादों को न्यायालय स्तर से अलग सॉल्व करने के लिए मध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे बना और इसका श्री गणेश, इसका उद्घाटन पीवी नरसिम्हा राव ने, प्रधानमंत्री श्री पीवी नरसिम्हा राव ने किया था। वैकल्पिक विवाद निश्चय अंतरराष्ट्रीय केंद्र की स्थापना के उद्देश्य, मतलब इसका क्या उद्देश्य था ये भी देख लेते हैं। घरेलू एवं अंतरराष्ट्रीय समझौतों को प्रोत्साहित एवं लोकप्रिय बनाना। जो घरेलू विवाद हैं, अंतरराष्ट्रीय जो समझौते हैं, इनको जल्दी से निपटारा करना और इनमें लोकप्रियता को बढ़ाना। दूसरा, सुलह, मध्यस्थता, लघु परीक्षण और विवाचन यानी मध्यस्थों कार्रवाइयों के संचालन के लिए सुविधाएँ, प्रशासनिक एवं अन्य सेवाएँ प्रदान करना। तीसरा, पक्षों द्वारा प्रार्थना किए जाने पर सुलहकर्ताओं, मध्यस्थताओं, मध्यस्थकर्ताओं और पंचों आदि की नियुक्ति करना। भाई कोई व्यक्ति याचिका लेकर जाता है यहाँ पर अंतरराष्ट्रीय केंद्र में, तो वहाँ पर पक्ष, यहाँ पर ये नहीं है कि भारत के ही व्यक्ति हों, यहाँ पे अंतरराष्ट्रीय लेवल के संसार के कोई भी व्यक्ति या पक्ष आ सकते हैं, ठीक है, वो कहीं ना कहीं भारत से जुड़े हों। पक्षों द्वारा प्रार्थना किए जाने पर सुलहकर्ताओं, जो सुलह कराते हैं, जिनकी, जिनका विवाद है, सुलहकर्ताओं, मध्यस्थकर्ताओं और पंचों आदि की नियुक्ति करना, जो पक्षकार होते हैं, ठीक है। पक्षकार कौन होते हैं? जो ए ने अपनी तरफ से लिया, बी ने अपनी तरफ से लिया, और ए और बी द्वारा लिए हुए मध्यस्थों द्वारा एक अन्य पक्षकार लिया, उनको कहते हैं सुलहकर्ताओं। अगर आपने पहली वीडियो देखी होंगी तो आप समझ गए होंगे। वैकल्पिक विवाद निश्चय प्रणाली के क्षेत्र में शिक्षा, अनुसंधान तथा प्रशिक्षण के लिए अवसंरचना को विकसित करना। नंबर पांच, इससे संबंधित मामलों के लिए प्रशिक्षण देना, स्कॉलरशिप तथा पुरस्कार देने की व्यवस्था करना। निष्कर्ष, भारत की एक विस्तृत ग्रामीण पृष्ठभूमि है। यहाँ पर बोला गया है भारत सबसे ज्यादा ग्रामीण देश है, भारत में सबसे ज्यादा गाँव पाए जाते हैं। यदि ग्रामीण क्षेत्रों में विवादों का हल आरंभिक स्तर पर कर लिया जाता है तो विभिन्न बिंदुओं के दृष्टिकोण से यह एक बहुत महत्वपूर्ण बात होगी। जैसा कि हमने बताया है, किसी भी प्रकार के अगर कोई केस आते हैं तो पुलिस, पहली बार तो हम पुलिस पर नहीं जाते, पहले तो हम गाँव की ही बात कर लेते हैं। कोई ए और बी पक्ष है, इनका कोई विवाद है किसी भी प्रकार का, तो ये पंचों के द्वारा सॉल्व कर लेंगे। दूसरा, ए और बी पक्ष, इनमें से कोई भी पक्ष पुलिस के पास पहुँच गया है तो पुलिस गाँव के मुखिया या प्रधान से बोलेगी कि इस मैटर को अपने गाँव के स्तर पर ही सॉल्व कर लिया जाए, ये गरीब व्यक्ति हैं या ये परेशान हो जाएँगे कोर्ट में, आप इसे यहीं सॉल्व कर लो। तीसरा, अगर इस प्रकार के सॉल्यूशन या इस प्रकार के निर्णय अगर गाँव ग्रामीण स्तर पर बुजुर्गों के द्वारा हो जाएँगे तो वो सबसे अच्छे होंगे, जिससे दोनों पक्ष परेशान नहीं होंगे और गाँव में ही इनको न्याय मिल जाएगा। भाई न्याय तो इन्हें कोर्ट में भी मिलेगा, लोक अदालत में भी मिलेगा, वहाँ दस साल, बीस साल, पचास साल या हो सकता है जीवन ही गुजर जाए, पता ही नहीं कब जाके न्याय मिले। और ग्रामीण स्तर पे समय की भी बचत होगी, पैसे की बचत होगी और अपनी उन्नति कर लेंगे और ग्राम की भी इज्जत बनी रहेगी, ठीक है।
तो विभिन्न बिंदुओं के दृष्टिकोण से, जो विभिन्न बिंदु कौन कौन से हैं जो अभी मैंने बताए हैं, यह एक बहुत महत्वपूर्ण बात होगी। गाँव की इज्जत बनी रहेगी, समाज की, पैसे की, समय की, ये सब बने रहेंगे। ऐसे समझौतों के अंतर्गत किसी प्रकार के द्वेष एवं ईर्ष्या के लिए कोई स्थान नहीं होगा। भाई अगर ग्रामीण स्तर पर ही इन विवादों का सॉल्यूशन हो जाता है, जो कोर्ट कचहरी होती हैं, दस साल, बीस साल, पचास साल अगर कोई केस चलेगा तो ये इतने दिन के लिए दुश्मन बने रहेंगे, और जब ये केस खत्म हो जाएगा तो आगे भी दुश्मनी चलेगी पीढ़ी दर पीढ़ी। अगर ग्रामीण स्तर पर ये इस प्रकार के केस खत्म हो जाते हैं तो ये दो साल चार साल में इन चीजों को भुलाकर पुनः अपने संबंधों को सही कर सकते हैं, ठीक है। तो द्वेष और ईर्ष्या के लिए कोई स्थान नहीं होगा और यह एक शांतिपूर्वक सह अस्तित्व के लिए सामाजिक शांति और उन्नति का मार्ग प्रशस्त करेगा, ठीक है। तो इसलिए हम कहते हैं कि ग्रामीण स्तरों पर ही वादों को सुलझाया जाए और इसलिए ही अंतरराष्ट्रीय केंद्र, लोक अदालत और पंचों का सुझाव सबसे बेस्ट होता है, ठीक है। अगर कोई व्यक्ति कोर्ट के अंदर जाता है तो वो फंस जाता है और लंबे समय तक अपना समय और पैसा बर्बाद करता रहता है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ यह क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, मुझे अच्छे से सुनने के लिए धन्यवाद। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।